मैं समझता हूं CITW के जो आपने बुला है निश्चितुप साथ पहजिवारी मिला है और निश्चितुप से स्वभागी का विश्य है और विश्य सूप से यहां जिस तरीके से स्वास्त के उपर हम बात करें हेल्थ के उपर काफी सारे एकुप्मेंट देखने को हम पूर हम और जिस तरीके से वहां की जो रिक्वार्मेंट है वहां की जो भूबलिक परिस्थितियां है वहां का जो एंवार्मेंट है इस तूप से वहां पर है वैसे तो हम स्मार्ट सिटी की तरफ अग्रसार और आपने जिस तरीके से कहा कि चैलेंज क्या हमारे लिए तो सब एम स् चैलेंज है और स्मार्ट सिटी के साथ साथ ही हमने और बहुत सारी चीजी जैसे टेकनोलोजी में या हाई-फाई जोन या उसी के साथ फिर हम एक्लीन सिटी रख पाएं पानी के लिए भी हमारे यह जो जील है वह समझता हूं ग्रेस दुनिया की सबसे चीजी जील है उसको भ मटलके हैं वह साथ सूती रहे साफ सुतरा वहां भॉपाल है स्वी वथच्छ भॉपाल कर्भी है इसके लीए हम लगाचाँ कर चाहिंeld धि废ेव के लिए तो समझता है बहुत सारे जगे घ्रया इस तरीके के अभियान चलना है जिसमें मिन्सिपल कॉर्परेशन के हमारे जो कर्मचारी है वो तो निश्चितुप से उसमें इन्वाल्व हैं साथ ही हमारे बहुत सारे जिसे वहाँ पर जो डोर टूर कचरा कलेक्शन की वे गियोजना है प्लस इसके साथ जैसे अरेरा कालोनी जो छेतर है वहाँ बहुत सारी सोसाइटी है तो आगे आई हैं जन्भागीदारी से काम करते हैं वह और उनके कर्वचारी भी उसमें सयोग करके इन्वाल्मेंट रहता है ऐसे बहुत सारे लोग है आजकल तो मानी मोदी जी धानमंत्री जी ने इस तरीके से स्वच्च भारत का नारा दिया है तो समझता हूं कि एवल भुपाल शहर नहीं बलके पूरा देश जो है समय जन्भागीदारी से उसमें सयोग कर रहा है कि हमारा पूरा भारत स्वच्च रहे और स्वस्च्च रहे जहां तक भुपाल शहर की बात है वनिश्चित रुपाल खोड़ सूरत है साफ है बिश्च्च रहे और इसके लिए यहां पर विश्चित रुपसर मुझे एक देखने में एक तो मुख्य सड़कों के उँपर चोड़ी सड़के हैं में के निकल स्ट्रीपर वो देखने में आया है और इस चीत रुप से उससे पूरे जो मुख्य मार्ग है वो कही नगी और उसके अंदर भी जो कॉलोनी के रोट्स है तो निश्चित रुपसर उसके साफ सफाई के लिए आवशक्ता होती है जहां एक तरफ बहुत अच्छे अच्छे एक्यूपमेंट है हमें देखने को मिले हैं वहीं दूसी तरफ कुछी जो कमी लगी है तो भी मैं निश्चि निश्चित उसे आए टेकनलॉजी हम बहुत आगे हैं किया कोई डस्टमीर यूप डस्टमीर जिसके अंदर कछ्रा फुल हो जाए तो वह बीप कर दे और अटॉमेंटिक उस सेंसर के माध्यम से या आच जो टेकनलॉजी है उसके माध्यम से मुबाइल के अंदर मैसेज लेकिन आज करके डस्ट्वीन को उठा के फिर वापस गाड़ी में ले जाओ और फिर उसको कच्रा डंप करो परन्तु क्या कोई ऐसा डस्ट्वीन नहीं है जो डस्ट्वीन ही कम्प्लीट एक गाड़ी जैसा रहे जिसमें सिर्फ इंजन लगाने की आवशिकता रहे और उसके जो चला जाया थे जोके जोके अगसर जो डस्ट्वीन जहां होते हैं सबसे बड़ा कच्रा गार सबसे बड़ी गंदकी वही हो जाती है देखने में आता है कि जब डालते हैं तो आपकर पहली बार जब रखायता है अभी साफ एक आलाबाँ हमेसा गंदा होता है और सबसे जाता बेटा रिस्तिती बड़ा तो आज वह आवशकता है कि आटोमेटिक वहां कच्रा आ जाए आटोमेटिक वह डंप हो जाए और इन सब ठीचों के लिए और बहतर टेकलोजी लाने के आवशकता है और बाइविन्स का भी निस्टिटूस तो आज जैविक इस तरीके से ह हुमारे परियावरन को असनतुरित कर रहा है इससी तूप से उसमें हमें आवशकता है कि उसका भी निस्पादन महीं के महीं हो जाए तो अच्छे हमको ऐसी सलस्तान लगी है उनको हमने आवंतिक भुपाल के लिए किया है बहुत जल्दी हम उनसे टाइम पर डिसाइड कर प्रेजेंटेशन उनका बोपाल सेहर में बोपाल की जन प्रियों के सामने जाएंगे ऑपाल की जंता के सामने देंगे और निस्टी तूब से जो हमारी टिकरीख होती है उस परिकरीगा को फालुएप करते हुए हम बहुत जल्दी ऐसे कूपमें और कुछ काना चाहेंगे प्लास मेरी तरव से बहुत बहुत बढ़ा शुपकार नहीं और ऐसे आई जनों से निश्चितूपस है, हमारे अधिकारी भी आये हैं तो की गोश्चा साब मुथता है जी, निश्चितूपस है हम सब का संबल बढ़ता है और ऐसी चीज़ों से शेहर के अंतर सबस्चितूपस है